Godzilla king of the monster को सिर्फ एक ही हफ्ता बचा है और स्टूडियो के director mike dougherty हर जगह जाकर film के लिए इंटरव्यू भी दे रहे हैं, जिस वजह से हमें godzilla और मॉन्स्टर्स के फ्यूचर के बारे में बहुत कुछ पता लग रहा है। ऐसे ही अपने एक इंटरव्यू के वक्त mike dougherty ने बताया कि वो godzilla की एंशिएंट टाइम वाली film करना चाहेंगे, जिसमें किस तरह से godzilla अस्तित्व में आया और किस तरह से ये सारे टाइटन हाइडिंग में गए, इस आइडिया को एक्सप्लोर वो करना चाहते हैं। हमें पता है कि king of the monster MonsterVerse की हाईएस्ट ग्रॉसिंग film बन सकती है। film की फर्स्ट रिएक्शन भी बहुत अच्छी आई थी, सभी क्रिटिक ने इस film को प्रेज किया था और सबने कहा था कि ये godzilla की यूनिवर्स की अब तक की सबसे बेस्ट film है, जिसकी वजह से film के लिए एंटिसिपेशन और बढ़ गया है। मॉन्स्टरवर्स में हमें अगली film Godzilla versus Kong दिखने वाली है, लेकिन उसके बाद कुछ भी अनाउंस नहीं किया गया है, जिससे पता लग रहा है कि studio king of the monster के बॉक्स ऑफिस के वजह से ही रुका हुआ है। लेकिन मुझे लगता है कि godzilla के अगले film के लिए स्टूडियो ने अभी से आइडियाज को देखना शुरू कर दिया है और लगता है mike dougherty उन्हीं आइडियाज में से एक के बारे में हमें बता रहे हो। माइक एक बहुत बड़े godzilla के फैन भी है और उन्होंने कहा है कि वो मॉन्स्टर्स में फ्यूचर में भी काम करना चाहते हैं। एंशिएंट टाइम में किस तरह से ये टाइटन एक दूसरे के साथ रहते और फाइट करते थे, ये एक film के लिए बहुत ही बढ़िया आइडिया हो सकता है। इस film में हमें godzilla की ओरिजिन स्टोरी भी दिख सकती है। मॉन्स्टरवर्स पहले भी कॉन्ग the skull island में नाइनटीन सेवेंटी में जा चुका है, इसलिए टाइम में और पीछे जंप करना कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और ये film तोहो के godzilla यूनिवर्स से बहुत अलग होगी। इस film को तोहो के फाइनल वार्स मूवी की तरह भी बनाया जा सकता है। अगर mike dougherty सच में ancient godzilla पर film बनाना चाहते तो मुझे लगता है ये film उन्हें जरूर बनानी चाहिए। इस स्टेटमेंट और आइडिया के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।
Hold me close till I get up.